तो दोस्तों बहुत सारे लोग पिछले काफ़ी टाइम से सैमसंग के upcoming flagship budget flagship device Samsung Galaxy S23 FE का यहाँ पे इंतजार कर रहे थे। तो फाइनली अगर आप भी उनमें से हो तो भाई आपका इंतजार यहाँ पे खत्म होने जा रहा है। जी हाँ, S23 fan edition अगले महीने सितंबर के अंदर यहाँ पे लॉन्च होने जा रहा है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग रूमर्स हैं और अब तो ऑफिशियल भी यहाँ पे हो चुका है, क्योंकि कजाकिस्तान की जो सैमसंग की वेबसाइट है वहाँ पे इस डिवाइस का जो सपोर्ट पेज है वो भी लाइव हो चुका है और डिफरेंट डिफरेंट जितने भी सर्टिफिकेशन है इवन BIS के ऊपर भी यहाँ पे स्पॉट कर लिया गया है। तो मतलब इंडिया में भी ये ग्लोबल लॉन्च के साथ नेक्स्ट मंथ ही लॉन्च होने जा रहा है और सभी की सभी जो इसकी स्पेसिफिकेशन है और जो इसका first look है वो भी हमारे सामने निकल कर आ चुका है। तो सबसे पहले अगर S23 FE के यहाँ पे हम first look की बात करें तो आप देख सकते हो बिल्कुल मिनिमलिस्टिक सा सेम डिजाइन देखने को मिलेगा जो कि आपको S23 series के अंदर ऑलरेडी देखने को यहाँ पे मिलता है। IP68 का वाटर रेजिस्टेंस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा। अब मैटनिक फ्रेम आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन लगता है बिल्ड जो है वो यहाँ पे आपको प्लास्टिक का ही देखने को मिलने वाला है। अब इसके अलावा बात कर लेते हैं डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पे आपको 6.4 इंचेस का एक डायनेमिक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा, मतलब कि जिसके अंदर वेरिएबल रिफ्रेश रेट होती है और अप टू 120 हर्ट्ज का आपको यहाँ पे रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। बहुत ही यूनिफॉर्म बेजल्स अब की बार यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाले हैं। पंच होल डिस्प्ले यहाँ पे होगी, ऑफकोर्स भाई फ्लैगशिप डिस्प्ले यहाँ पे होने वाली है। अब इसके अलावा परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे सैमसंग इंडिया वालों को और यूरोप वालों को यहाँ पे डिसअपॉइंट करता ही है। तो यहाँ पे देखिए जो इंडियन वेरिएंट है बताया जा रहा है वहाँ पे आपको एक्सिनोस डबल टू डबल जीरो वाला चिपसेट देखने को मिलेगा, जबकि जो यूएस वगैरह वाला वेरिएंट होता है वहाँ पे आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन एट जेन वन वाला चिपसेट देखने को मिलेगा। अब देखिए जो Exynos double two double zero है ये आपको पता होगा एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा वगैरह में देखने को मिलता था इनके लास्ट ईयर के फ्लैगशिप में। तो हाँ, चिपसेट सही में फोर नैनोमीटर बेस्ड काफी पावरफुल यहाँ पे हो जाता है, लेकिन जो लोग गेमिंग वगैरह करना चाहते हैं ना उनके लिए फिर स्नैपड्रैगन ही सही होता है। तो ये चीज़ है। इसके अलावा हाँ आपको यहाँ पे फ्लैगशिप स्टोरेज और फ्लैगशिप वाली रैम देखने को मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे ऑप्टिक्स के बारे में। तो रेयर साइड में ट्रिपल कैमरा सेंसर आप यहाँ पे देख सकते हो। मेन सेंसर 50 मेगापिक्सल का रहेगा जो कि OIS के साथ में आएगा। एक और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, एक 12 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। फ्रंट सेल्फी शूटर है आपकी बार यहाँ पे वो 10 मेगापिक्सल का, 10 मेगापिक्सल का आपको देखने को मिलेगा। स्मार्टफोन को पावर देगी एक साढ़े चार हजार एम एच की बैटरी और सैमसंग की प्रोप्राइटरी 25 वॉट्स की यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा और 15 वॉट की वायरलेस चार्जिंग का भी यहाँ पे आपको सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा जितने बेसिक कनेक्टिविटी ऑप्शन होते हैं आपको लेटेस्ट वाले ब्लूटूथ वाईफाई 5G के सभी बैंड्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ में आएगा। डुअल स्टीरियो स्पीकर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। Out of the box Android 13 मतलब कि वन you आई 5.1 के साथ में यहाँ पे आने वाला है और जो 4 ईयर्स की सैमसंग की अपडेट होती है वो तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल कुछ इस तरह की स्पेसिफिकेशन रहने वाली है upcoming Samsung Galaxy S23 fan edition की, जो कि नेक्स्ट ही मंथ बताया जा रहा है यहाँ पे लॉन्च होने जा रहे हैं ग्लोबली भी और इंडियन मार्केट के अंदर भी। अब प्राइसिंग की बात कर लेते हैं, किस प्राइसिंग पे आपको देखने को मिल सकता है। तो देखिए यहाँ पे जो इसकी प्राइसिंग है बेस वेरिएंट की, जहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली आपको आठ जीबी की रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगा। तो आप मान के चलिए कि पचास से पचपन हज़ार के बीच में वो प्राइसिंग यहाँ पे लाई करने वाली है।
अब देखिए अगर देखा जाए ना तो अगर आप S twenty one F E को देख लो, S twenty F E को देख लो, अब S twenty three F E को देख लो, तो मतलब कोई इन स्मार्टफोन्स में कोई एक दूसरे से कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं आया है। लेकिन वही बात है, एक नए जनरेशन का स्मार्टफोन हो जाता है और अपडेट्स आपको ज़्यादा टाइम तक देखने को मिलती हैं, तो ये चीज़ यहाँ पे हो जाती है। नहीं तो आप स्पेसिफिकेशन वाइज देखोगे ना तो लगभग लगभग आपको सिमिलर देखने को मिलेंगे सभी स्मार्टफोन, तो ये चीज़ है। बाकी मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। बाकी चैनल पर नहीं हो पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर से दबा देना। और मैं मिलता हूँ हमेशा की तरह आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए बाय एंड टेक केयर।